नमस्कार दोस्तों, मैं प्राची Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बेहद स्वागत करती हूँ। Target prelims current affair based on newspaper इस प्रोग्राम के तहत पांच बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक्स पर हम चर्चा करते हैं जिनको हमने द हिंदू और indian express से लिया होता है। ये टॉपिक्स एक daily current affair वीडियो का आधार बनते हैं। यही देखिए पीआईबी में भी मेंशन होता है, यही आपका एआईआर न्यूज़ पे भी मेंशन होता है, क्योंकि करंट अफेयर की न्यूज़ तो सेम रहेंगी, प्लेटफॉर्म कोई भी हो। इसीलिए हमने पांच न्यूज़ को सिलेक्ट किया है ताकि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है जिसके एग्जाम में आने के चांसेस हैं उनको सिलेक्ट किया जाए और बहुत ज़्यादा आपको कंटेंट ना दिया जाए, क्योंकि रिवीजन भी आफ्टर ऑल उन सबका करना है। और बाकी आप सभी की डिमांड हो रही है पीडीएफ के लिए, तो उस पर मेरी टीम काम कर रही है। जल्दी हम कोई एक अच्छी खबर लेकर आपके लिए आएंगे। तब तक के लिए आप वीडियोस को कंटिन्यू देखिएगा, उसके बाद पीडीएफ आपको उपलब्ध करा दिया जाएगा। तो आइए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। स्क्रीन पर हम पहले देखते हैं कि इस वीडियो में हम कौन से पांच टॉपिक को पढ़ेंगे। सबसे पहला टॉपिक होगा हमारा प्राथमिक कृषि सहकारी ऋण समितियां। दरअसल हाल ही में गवर्नमेंट ने एक फैसला लिया है कि इन समितियों को कंप्यूटराइज कर दिया जाए, इसलिए पढ़ना जरूरी हो जाता है। Internet of Things, इसको लेकर द हिंदू में एक बहुत बड़ा आर्टिकल आया हुआ था, तो इसको हमें समझना जरूरी हो जाता है। ये इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि UPSC ने 2018 में इससे संबंधित एक प्रश्न भी पूछा हुआ था, उस प्रश्न को भी हम देखेंगे। आ, तीसरा है मेघदातु परियोजना। तमिलनाडु और कर्नाटक का एक विवाद चल रहा है एक डैम को लेकर, कावेरी नदी के पानी के बंटवारे को लेकर हमेशा से ही उनमें प्रॉब्लम्स थी। तो मेघदातु परियोजना लगातार न्यूज़ में है, हमने पिछली वीडियोस में भी इसको कवर किया हुआ है। आज एक बार फिर से एक नए पर्सपेक्टिव से इसको देखेंगे। चौथा टॉपिक है यूरोपीय संघ की सामान्य सुरक्षा रक्षा नीति सीएसडीपी। एक एडिटोरियल आया था द हिंदू के अंदर, जिसमें बेसिकली नेटो को उन्होंने सेंटर में रख के बात कही थी, लेकिन उसी एडिटोरियल के अंदर उन्होंने इस यूरोपीय नीति के बारे में भी बात कही थी। तो हमें देखिए जब भी कुछ नई टर्मोलॉजी न्यूज़पेपर में आती है उसको जानना बेहद ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है। पांचवा हमारा देखिए एक हॉरन इंडिया का यूनिकॉर्न इंडेक्स रिलीज हुआ है, जिसके बारे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट भी डाली है कि भारत में आने वाले टाइम में जो यूनिकॉर्न्स है उनकी संख्या काफ़ी अधिक बढ़ने वाली है। तो यूनिकॉर्न्स क्या होते हैं, क्यों ये हमारे लिए खुशखबरी की बात है, इसको ध्यान से समझेंगे। तो आइए हमारे पहले टॉपिक के साथ शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की। प्राथमिक कृषि सहकारी ऋण समितियां, sixty three thousand farms co-ops to be digitise. Co-ops का मतलब है कोऑपरेटिव जो है आपकी सोसाइटीज़ के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। तो जो प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति होती है, जो कि काफ़ी हाई पावर्ड कमेटी है, उसके पास देखिए ये राइट होता है कि वो बहुत जो बेसिकली आप कह सकते हैं बड़े-बड़े नीतिगत मुद्दे हैं उन पर फैसले ले सके। तो इसी समिति के द्वारा एक कभी फैसला लिया गया है कि जितनी भी प्राथमिक कृषि ऋण समितियां हैं इनको जो है कंप्यूटरीकरण को इनकी मंजूरी दी जाएगी। ठीक बात है। लगभग आप मानकर चलिए 2516 करोड़ रुपए का बजट रखा गया है और तिरसठ हजार जो फिलहाल एक्टिव पैक्स हैं। देखिए ये जो प्राथमिक कृषि सहकारी ऋण समितियां होती हैं इनका जो इंग्लिश में एक फुल फॉर्म है उसकी शॉर्ट फॉर्म बनती है पैक्स, तो इनको हम पैक्स कह के बोलेंगे। ठीक है, और तिरसठ हजार के लगभग है एक्टिव, इनको जो है कंप्यूटरीकृत किया जाएगा। ठीक है, ये तो कंटेक्स्ट था। अब देखिए ये जो कदम है ये तेरह करोड़ किसान, जिनमें से ज़्यादातर छोटे या सीमांत किसान हैं, उनको बेसिकली लाभ देगा। ठीक है, इससे क्या है, ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी, दक्षता बढ़ेगी। जब आप किसी चीज़ को कंप्यूटराइज कर देते हैं तो मैनुअली आप एक काम कर रहे थे, एक आप कंप्यूटर से काम कर रहे हैं तो दक्षता बढ़ जाती है। ठीक है, और विश्वसनीयता में फ़ायदा करेगा। इसके अलावा जो ये समितियाँ हैं, जो ये पैक्स हैं, ये पंचायत के स्तर पर एक नोडल सेवा वितरण बिंदु बनेंगे, इस चीज़ को भी मदद देगा। क्योंकि जब आप कंप्यूटराइज चीज़ों को करने लगेंगे तो हर एक चीज़ के बारे में जानकारी देना, हर एक चीज़ के बारे में मदद करना पंचायत लेवल पर, ये इस तरह का एक नोडल बिंदु बन जाएगा। ठीक है, तो देखिए आंकड़ों का संग्रहण होगा, साइबर सिक्योरिटी होगी, जो हार्डवेयर होगी, जो मौजूदा रिकॉर्ड हैं उनका डिजिटलीकरण किया जाएगा। ठीक है, उसके अलावा ट्रेनिंग दी जाएगी, साथ में क्लाउड आधारित जो एकीकृत सॉफ्टवेयर है ये इस परियोजना के मुख्य घटक है। भाई जो पुराना डाटा है उसको भी तो डिजिटलाइज करना ज़रूरी है ना, तब कंप्यूटर में तो एक क्लिक पर आप कुछ भी ढूंढ सकते हैं, है ना, सर्च बटन वहाँ पे होता है, लेकिन मैनुअली तो सारी फाइलों को खंगालना पड़ता है। तो इससे देखिए टाइम की भी बचत होती है, ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी भी आती है। ठीक है, देखिए अन्य जो दो स्तर होते हैं, मैं आपको आगे समझाऊंगी कि बेसिकली हमारे यहाँ फंड उपलब्ध कराने के लिए ग्रामीण लेवल पर और अर्बन लेवल पर भी तीन स्तरीय एक ढांचा होता है। ठीक है, उसमें जो फाउंडेशन वाला स्तर होता है उस पर ये पैक्स होती है, उसके ऊपर जिला स्तर होता है, उसके ऊपर राज्य स्तर होता है। तो पैक्स का तो कंप्यूटरीकरण किया जा रहा है अब, लेकिन अगर दो अन्य स्तरों की बात की जाए यानी कि राज्य सहकारी बैंक और जिला केंद्रीय सहकारी बैंक, तो देखिए इनको पहले ही नाबार्ड द्वारा ऑटोमेशन द्वारा एक तरीके से कनेक्ट किया जा चुका है, इनको स्वचालित कर दिया गया है और जो साझा बैंकिंग सॉफ्टवेयर है इसके तहत ला दिया गया है। एक सॉफ्टवेयर है जिससे इनको कनेक्ट कर दिया गया है और ये सारी चीज़ें आपस में क्या है, मिल चुकी हैं। तो दो जो लेवल थे वो पहले ही इस प्रोसेस से गुजर चुके हैं, अब तीसरे लेवल की बारी आई है। ये तो हमारी न्यूज़ थी, राइट। अब हमें न्यूज़ तो पढ़ ली, समझ लिया, इससे तो बहुत ज़्यादा प्रश्न बनने की संभावना नहीं रहती है, ज़्यादा से ज़्यादा एक स्टेटमेंट बन जाएगा। अब हमें इसका स्टैटिक वाला जो पोर्शन है वो पढ़ना आना चाहिए, राइट। तो आइए देखते हैं।
तो हमारे क्या है, प्राइमरी एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव सोसाइटीज, इसलिए इनको पैक्स बोलते हैं। तो देखिए ये समितियां देश में क्या लिखा हुआ है, अल्पकालिक, ठीक है, यानी कि छोटे टाइम के लिए, ज़्यादा टाइम के लिए नहीं, अल्पकालिक सहकारी ऋण की जो त्रिस्तरीय व्यवस्था है, जैसा कि मैंने बताया था, उसमें सबसे निचले स्तर पर अपनी भूमिका निभाती हैं। देखिए प्राथमिक कृषि वर्ड जब आ रहा है, है ना, तो बेसिकली हम कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर की, यानी कि कहीं ना कहीं गाँवों की, कहीं ना कहीं पंचायतों की बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब हम सबसे निचले लेवल की बात कर रहे हैं। इससे ऊपर फिर जिला आ जाता है, इससे ऊपर फिर राज्य आ जाता है, ठीक है। तो ये फाउंडेशन लेवल जो होता है उस पर अपनी भूमिका निभाती हैं। लगभग तेरह करोड़ किसान जो हैं सदस्यों के रूप में इनमें शामिल हैं और ये ग्रामीण अर्थव्यवस्था के विकास के लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित हो रही हैं, ठीक है। जो प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी है, ठीक है, वो बेसिकली एक लिंक के रूप में काम करती है। लिंक हमेशा दो चीज़ों के बीच में होता है, तो एक तरफ तो अंतिम कर्जदार है, ठीक है, जिनको कर्ज चाहिए वो कौन है, छोटे किसान हैं, गांव के लोग हैं। दूसरी तरफ कर्ज देने वाले लोग हैं, वो कौन है, जैसे हमारी केंद्र सरकार है, राज्य सरकार है, ठीक है। तो उनके दोनों के बीच में कड़ी का जो है एक पार्ट अदा करती है। जैसे एक तरफ अंतिम कर्जदार यानी कि ग्रामीण लोग, दूसरी तरफ उच्च एजेंसियां यानी कि केंद्रीय सहकारी बैंक, सेंट्रल Cooperative banks, राज्य सहकारी बैंक और भारतीय रिजर्व बैंक के बीच में क्या है, एक अंतिम कड़ी है, राइट। इसको ध्यान रखिएगा। ये किसानों से जमा को स्वीकार करते हैं, जो योग्य उधार लेने वाले लोग हैं, जिनकी एलिजिबिलिटी है, उनको कर्जा देते हैं और पुनर्भुगतान वगैरह को भी इकट्ठा करते हैं। तो एक बैंक का जैसा काम होता है कुछ उसी तरह का ये काम करते हैं, जमाओं को लेना और फिर लोगों को लोन देना, ठीक बात है। अब ये जो प्राथमिक कृषि ऋण समिति होती है ये एक गांव के दस या फिर उससे ज़्यादा लोगों के समूह द्वारा बनाई जा सकती है और इसका जो प्रबंधन होगा उस समाज के ही कुछ लोगों द्वारा, जिनको बेसिकली निर्वाचित कर लिया जाएगा, उसके एक निकाय द्वारा होता है। भाई समिति तो बना ली, अब उसका मैनेजमेंट भी करना है, तो उसी समुदाय के जो लोग हैं उनको इलेक्ट किया जाता है, निर्वाचित किया जाता है, उनकी एक बॉडी बनाई जाती है और वो बॉडी ही इन समितियों का फिर मैनेजमेंट देखती है, ठीक बात है। जमा जो इसमें कर सकते हैं वो सदस्य भी कर सकते हैं और गैर सदस्य भी कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि जो सिर्फ मेंबर हैं वही डिपॉजिट करेंगे, जो नॉन मेंबर है वो भी डिपॉजिट कर सकते हैं, ठीक है। उधार मुख्य रूप से जो केंद्रीय सहकारी बैंक है उनसे लिए जाते हैं। भाई समितियों के पास तो जो जमा होती है वो छोटी-छोटी होती है, लेकिन लोन जो किसान लोगों को चाहिए होता है थोड़ा ज़्यादा चाहिए होता है, तो ये उसकी भरपाई कैसे करती है, ये भी ऊपर से लोन उठाती है और जहाँ से लोन उठाती है उसमें मेन है केंद्रीय सहकारी बैंक।
अब हम उस त्रिस्तरीय संरचना की बात करते हैं जिसके बारे में हम बोल रहे थे। तो देखिए जो अल्पालिक, अल्पकालिक सहकारी ऋण संरचना है वो त्रिस्तरीय प्रणाली के साथ है, थ्री टायर स्ट्रक्चर इसको बोल सकते हैं। जैसे अगर ग्राम स्तर पर बात की जाए, विलेज के लेवल पर, तो प्राथमिक कृषि ऋण समितियां हैं जिनको हम ऑलरेडी पढ़ रहे हैं। दूसरा है जिला स्तर पर केंद्रीय सहकारी बैंक, और फिर है हमारा राज्य स्तर पर राज्य सहकारी बैंक। ठीक है, तो मतलब फाउंडेशन लेवल पर पैक्स आएंगी, उससे ऊपर के लेवल पर डिस्ट्रिक्ट वाली आएगी, उससे ऊपर के लेवल पर स्टेट वाली आएगी। क्लियर? इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब देखिए इनका रेगुलेशन कैसे होता है, इनका नियामकीय ढांचा क्या है, ये हमें ज़रूर पता हो। जब भी किसी संस्था के बारे में, जब भी किसी स्कीम के बारे में, जब भी आप कुछ ऐसा पढ़ रहे हो तो उसका एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर, उसका नियामकीय ढांचा अवश्य पढ़ें, क्योंकि आप भविष्य में एक एडमिनिस्ट्रेटर बनने वाले हैं। आपको बेसिकली चीज़ों को रेगुलेट करना, मैनेजमेंट करना है। तो आप अभी भी जब तैयारी कर रहे हैं, UPSC आपसे अपेक्षा रखता है कि आप चीज़ों का जो नियामकीय ढांचा है उसके बारे में समझ रखते हो। ठीक बात है, प्रश्न भी ऐसे बनते हैं। तो देखिए ये जो हमारे पैक्स होती हैं ये बैंकिंग विनियमन अधिनियम 1949 के दायरे से बाहर है, इसीलिए RBI द्वारा इनको रेगुलेट नहीं किया जाता। ठीक है, तो 1949 में नहीं आती, और ये RBI की वेबसाइट पर दिया हुआ था, वहीं से इंग्लिश में दिया हुआ था, मैंने इसको ट्रांसलेट किया हुआ है। वहीं अगर डिस्ट्रिक्ट वाले की बात करें और स्टेट वाले की बात करें तो देखिए जो राज्य सहकारी समिति अधिनियम है, ठीक है, उसके प्रावधानों के तहत ये रजिस्टर्ड होती हैं और RBI के द्वारा, RBI के द्वारा रेगुलेट होती हैं। यानी कि ऊपर के दो लेवल जो है वो तो RBI द्वारा रेगुलेट होते हैं, सबसे निचला लेवल नहीं होता। ठीक है, इसके अलावा जो डिस्ट्रिक्ट वाला है, स्टेट Cooperative banks है, उनका निरीक्षण करने के लिए जो बैंकिंग विनियमन अधिनियम है, ठीक है, उसमें ये बताया गया है कि जो राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड होगा, उसको इनका निरीक्षण करने का जो है एक तरीके से अधिकार होगा, यानी कि नाबार्ड जो है इनका निरीक्षण कर सकता है, इंस्पेक्शन जो है कर सकता है, ये अधिकार नाबार्ड को मिला हुआ है। तो कहीं ना कहीं जो डिस्ट्रिक्ट Cooperative banks हैं और स्टेट Cooperative banks हैं उन पर RBI का भी आप कह सकते हैं रेगुलेटरी पावर है, और इसके साथ also for the NABARD, right. तो इसको ध्यान रखिएगा। पैक्स के बारे में हमने पढ़ लिया है। अब आइए जितनी हमने अब तक समझ विकसित की है, है ना, इसके बेस पर एक क्वेश्चन को हल करने का प्रयास करते हैं। तो क्या है, जो प्राथमिक कृषि ऋण समितियां हैं उनके बारे में कुछ कथनों पर आपको विचार करना है। ये समितियां देश में सहकारी ऋण व्यवस्था में सबसे निचले स्तर पर अपनी भूमिका निभाती हैं। कितने अच्छे से हमने समझा इसको, तो ये क्या है, ठीक हो जाएगा, सही बात है ना।
फिर कह रहा है इनका पर्यवेक्षण और विनियमन भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किया जाता है। ऐसा नहीं होता, हमने RBI की वेबसाइट पे देखा है, तो ये गलत हो जाता है, ठीक है। फिर ये कह रहा है शहरी और जो अर्ध शहरी क्षेत्र है, देखिए पैक्स तो कहाँ पे है, ग्रामीण क्षेत्रों में है, अभी पढ़ा, लेकिन मैंने आपको एकदम वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि शहरों के लेवल पर भी इस तरह की एक संरचना है। तो स्टेटमेंट उसी के बारे में है कि शहरी और अर्ध शहरी क्षेत्रों में ग्राहकों की वित्तीय ज़रूरतों को पूरा करने के दौरान ही जो ये प्राथमिक सहकारी बैंक होते हैं, इनको बेसिकली शहरी सहकारी बैंक कहा जाता है। मतलब ग्रामीण लेवल पर जो काम पैक्स कर रही है, क्या अर्बन एरिया में वही काम आपकी अर्बन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ कर रही है? तो जी हाँ, ऐसा ये बिल्कुल ठीक है, सिर्फ उनका नाम बदल दिया गया है, थोड़े बहुत फंक्शन इधर उधर है, अदरवाइज सेम ही चीज़ है। एक अर्बन सोसाइटी की चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, दूसरी रूरल सोसाइटी की चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, ठीक है। लेकिन इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, अर्बन Cooperative banks के बारे में हाल ही में नियम चेंज हुए हैं और RBI ने उनको निरीक्षण करने की अपनी पावर्स बढ़ाई हैं, ठीक है। तो पैक्स के ऊपर वैसा नहीं है, बट अर्बन Cooperative banks के ऊपर ऐसा है, ठीक है। कभी हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, अभी क्योंकि हम पैक्स पढ़ रहे थे तो इसके बारे में हमने ज़्यादा जाना है। तो हमारा पहला कथन ठीक है, तीसरा ठीक है, दूसरा देखिए गलत है। तो कह रहा है कौन सा सही है, तो यहाँ से देखिए हमारा पहला और तीसरा ये हमारा ठीक हो जाता है। अच्छा, मान लीजिए आपको इस कथन का दूसरा पॉइंट नहीं पता होता, तो आपको पहला और तीसरा पता होता, RBI वाला नहीं होता, तो आप कम से कम दो ऑप्शन पे पहुंच जाते, सी और डी पर। पहला और दूसरा तो आप फिर भी कट कर देते, अब आपके पास 50-50 बच जाता। तो 50-50 में भी अगर आपको एकदम 100% टिक करना है तो नॉलेज होनी चाहिए, और अदरवाइज आप एक गेस तो कर ही सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं सेकंड टॉपिक की, Internet of Things. मैंने आपको जैसा कि पहले बताया, द हिंदू में इसको लेकर देखिए एक आर्टिकल आया था, solving problems through the internet of things. तो हमें तो पहले ये पता हो Internet of Things होता क्या है। देखिए आपके घर में लाइट्स हैं, आपके घर में कुछ आ, पानी का सिस्टम लगा हुआ है, ठीक है, आपके घर में ओवन भी है, फ्रिज भी है, ठीक है, फ़ैन भी है, एसी भी है, ये सारी चीज़ें हैं। घर में एक सेंट्रल लॉक भी लगा हुआ है। मान लीजिए जब आप ऑफिस के लिए घर से निकलते हैं तो इन सारी चीज़ों को ऑफ करके निकलते हैं। मानना क्या है, ये तो हर कोई करता है, करना भी चाहिए भाई, बिजली की तो बचत करनी ही है। लेकिन एक दिन क्या होता है, आप बहुत लेट थे ऑलरेडी और बॉस की कॉल आ गई है, भाई जल्दी ऑफिस पहुंचो। अब आप हड़बड़ी में हैं और आप जो है बिना अपने सारे ये एसी वगैरह को बंद किए, लाइट्स को बिना ऑफ किए, किचन में आपका ओवन फ्रिज ऑन पड़ा है और आप अपना गेट भी जो है खुला छोड़कर ऑफिस चले गए हैं। अब पीछे से तो भैया चोर लूट कर ले जाएंगे सब कुछ, है ना। तो अगर मान लीजिए आपके घर में Internet of Things के द्वारा लाइट्स की, फ्रिज की, ओवन की, ठीक है, सेंसर्स की, सेंट्रल गेट की आपस में कनेक्टिविटी हो और ये इस चीज़ के लिए सक्षम हो कि एक दूसरे को डाटा ये भेज सके और ये सारा का सारा इंटरनेट के माध्यम से आपके स्मार्टफोन से भी कनेक्ट हो। तो जब आप अपने घर से ऑफिस चले जाएंगे तो आपका स्मार्टफोन, क्योंकि वो सारे डिवाइसेस से कनेक्टेड है, उनको वो डाटा भेज पा रहा है और वो उसको डाटा भेज पा रही है, और इस बातचीत से उनको ये पता चल रहा है कि हम जो है ऑन है, ऑफ नहीं है। और क्योंकि घर में कोई हलचल नहीं हो रही है, इसका मतलब घर में कोई नहीं है। तो इसका मतलब ये डिवाइसेस ये एक सिग्नल देंगी आपके स्मार्टफोन को कि भैया हमें जो है क्या ऑफ हो जाना चाहिए, और आपके पास एक सिग्नल जाएगा, आप उसको येस या नो कर सकते हैं। तो आप ऑफिस में बैठे-बैठे एक क्लिक के द्वारा इंटरनेट के थ्रू अपनी सारे डिवाइसेस को सिग्नल भेजकर आप क्या है उनको ऑफ कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं आपका जो घर है वो एक ब्रेन की तरह काम कर रहा है जो अलग-अलग पार्ट्स को कंट्रोल करता है और एक फिर एकीकृत होके डिसीजंस लेता है। तो ये सारी चीज़ें आपस में जो कनेक्ट हुई हैं, इनमें जो डाटा आस पास आपस में भेजकर बातचीत की जा रही है और जो मोबाइल के थ्रू आपने एक, अ, कह सकते हैं निर्देश देकर इन चीज़ों को ऑफ कर दिया, ये किसके द्वारा संभव होगा भैया? ये इन सारे डिवाइसेस का इंटीग्रेशन होगा, इकट्ठी होंगी, इसके माध्यम से संभव होगा। और ये सारी चीज़ों का जो इंटीग्रेशन होता है वो Internet of Things के द्वारा होता है। तो ये है Internet of Things. और इसका सिर्फ इसी चीज़ में यूज़ नहीं है, इसके बहुत ज़्यादा यूज़ हैं, ये बहुत ज़्यादा फास्ट ग्रोइंग टेक्नोलॉजी है। देखिए, Internet of Things तकनीक वह विकास है जिसमें कई गैजेट्स, गैजेट्स मतलब आपका मोबाइल, आपका टीवी, आपका फ्रिज, आपका ओवन, आपकी कार, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। कई गैजेट्स नेटवर्किंग के माध्यम से एक साथ जोड़े जाते हैं। इसमें सभी गैजेट्स एक साथ जुड़कर एक दूसरे को डाटा का आदान प्रदान करते हैं, जिससे सभी उपकरणों के बीच इंटीग्रेशन संभव होता है। वेरी बेसिक डेफिनेशन समझ गए। जैसे ये एक नेटवर्क के माध्यम से आपका क्या है, इतनी सारी चीज़ें जैसे मोबाइल डिवाइसेस, ठीक है, शॉप, एयरपोर्ट, स्टेशन, ठीक है, फैक्ट्रीज हो गई, फिर आपके शिप्स, एयरप्लेन, ट्रेन हो गई, ठीक है, सिटीज़ हो गई, पूरे के पूरे शहर में इंटर, Internet of Things काम कर रहा है, घर और बिल्डिंग्स हो गए, ठीक है, डाटा सेंटर्स हो गए, कुछ डिवाइसेस हो गई, इन सब चीज़ों को आप आपस में कनेक्ट करा सकते हैं Internet of Things के माध्यम से। स्मार्ट सिटी ये किस फंडामेंटल पे काम करता है, जहाँ बहुत सारी चीज़ें हैं उसमें से एक Internet of Things भी है। जैसे ट्रैफिक वगैरह को सेंस करके उसी हिसाब से रेड लाइट ग्रीन लाइट को ऑन या ऑफ करना। जब वाटर का टंकी पूरा फुल हो जाए एमसीडी वालों का खासकर, तो उसके लिए सिग्नल दे देना, या आपके खुद के घर का जब टंकी भर जाता है और फिर पूरा पानी जो बह के वो सड़कों पे गिरता रहता है, तो उसमें भी काम किया जा सकता है कि आप ऑफिस है, मोटर का स्विच ऑफ करना भूल गए, पानी बह रहा है, तो या तो आप ऑफिस से वापस घर जाएं और मोटर का स्विच ऑफ करें, या कोई आपके घर का ताला तोड़े और फिर स्विच ऑफ करे, या तो मोटर खुद चल चल के ख़राब हो जाए। तो लेकिन अगर Internet of Things के द्वारा चीज़ें कनेक्ट हैं तो आप घर से, घर में नहीं भी रहकर ऑफिस में रहते हुए भी एक सिग्नल के माध्यम से, एक कमांड के माध्यम से अपने मोटर को ऑफ कर सकते हैं, या टंकी का जब पानी भर जाएगा वो खुद आपको एक सिग्नल दे के उसको ऑफ करा लेगा। और ये सारी चीज़ें Internet of Things के माध्यम से संभव है। मशीनें आपस में एकजुट हो जाती हैं और आप उनके लिए फैसले फिर ले सकते हैं। इस तरीके से ये काम करता है। ठीक बात है। Internet of Things शब्द का जो सबसे पहली बार प्रयोग किया था वो बेसिकली केविन एस्टन ने किया था। जस्ट अ बेसिक नॉलेज। और फास्ट ग्रोइंग टेक्नोलॉजी में से एक है ये। और बेसिकली सोसाइटी हो, इंडस्ट्रीज़ हो, कंज्यूमर्स हो, सबके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी अवसर प्रदान करती है। इसके उपयोग क्या-क्या है? तो बिजली, मोटर वाहन, सुरक्षा और निगरानी, दूरस्थ स्वास्थ्य प्रबंधन, agriculture, smart home, smart city आदि में जो उपकरण प्रयुक्त होते हैं, गैजेट्स प्रयुक्त होते हैं, उनका उपयोग करके स्मार्ट बुनियादी ढांचे को बनाने के लिए इसका उपयोग किया जा रहा है। यानी कि there is not single a thing जिसमें Internet of Things का यूज़ ना किया जा सके। ठीक है, not such a thing, right, इसको ध्यान रखिएगा। तो अब इसके मार्केट में लेकर क्या अनुमान है, किस तरह से बढ़ रहा है? तो देखिए अनुमान है कि 2025 तक वर्ल्ड के लेवल पर 11.4 बिलियन उपभोक्ता आईओटी डिवाइसेस यानी कि Internet of Things वाले डिवाइसेस का यूज़ कर रहे होंगे। 13.3 बिलियन एंटरप्राइजेस आईओटी डिवाइसेस से युक्त होंगे, यानी कि सारे उपभोक्ता आईओटी डिवाइसेस सभी आईओटी उपकरणों का लगभग 45% हिस्सा होंगे। बिल्कुल भी याद करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको ये बताने के लिए कि किस तरह से इस टेक्नोलॉजी का यूज़ बढ़ रहा है। ठीक है, और एक मार्केट्स एंड मार्केट्स की एक रिपोर्ट आई थी जिन्होंने ये बताया था कि जो मार्केट का आकार है वो 2018 में 8.2 बिलियन डॉलर था, लेकिन अब वो 2023 में बढ़कर 35.2 बिलियन डॉलर होने की उम्मीद है। आज से 35 चला जाएगा, अपने आप में कितना ज़्यादा बढ़ रहा है, है ना, काफ़ी तेज़ी से ये बढ़ रहा है। तो देखिए कैसे हमारी बेसिक अंडरस्टैंडिंग, ना कि किताबी जानकारी, प्रश्नों को हल करने में काम आती है, ये upsc हमें सिखाता है। दूसरा हमें upsc ये सिखाता है कि जब इतना भयंकर कुछ दिख रहा हो तो डरना नहीं है, डरना नहीं है, उसको पढ़ना है एकदम काम डाउन होकर, और उसका आंसर बहुत ही आसानी से निकलेगा। जब ये क्वेश्चन आया था तो मैंने बहुत सारे एस्पिरेंट्स को ये कहते सुना था, भाई इतना मुश्किल बड़ा क्वेश्चन था, हमने तो पढ़ा ही नहीं, एक तो टाइम कम रहता है पेपर में, हमने पढ़ा ही नहीं, हम तो छोड़ आए। लेकिन जिन्होंने इससे लड़ने की हिम्मत रखी, जो डट गए कि एक बार पढ़ के तो देखें, क्या पता आसान हो, ऑप्शन में से कोई निकल ही जाए, उनका ये क्वेश्चन ठीक हुआ है। तो दो चीज़ें सीखते हैं। पहली बात, किताबी ज्ञान पर नहीं, आसान भाषा में अंडरस्टैंडिंग पर ध्यान रखना है, जो हम इस वीडियो के माध्यम से करने का प्रयास करते हैं। दूसरा, क्वेश्चन बहुत लेंदी अगर दिख रहा है, एटलीस्ट पढ़िए तो, ट्राई टू सॉल्व इट, नहीं हुआ तो छोड़ दीजिए, टाइम मत गंवाइए उस पर, but at least just have a reading about it, है ना। तो देखिए क्या लिखा हुआ था, सुबह आपके स्मार्टफोन का अलार्म बजता है तो आप उठ जाते हैं, अलार्म बंद करने के लिए उसे थपकी दे देते हैं। जैसे ही फ़ोन को आपने थपकी दी तो मतलब पता चल गया कि आप उठ गए हैं, तो गीजर अपने आप ऑन हो जाता है। आपके वॉशरूम में लगा हुआ जो स्मार्ट, अ, दर्पण है वो दिन के मौसम को दिखाता है, मिरर आपका बता देता है आज वेदर कैसा रहेगा। अ, पा-, आपकी ऊपरी टंकी में पानी का स्तर का भी संकेत देता है। नाश्ता बनाने के लिए रेफ्रिजरेटर से कुछ किराना सामान निकाल लेते हैं, ये उसमें भंडारित सामान में आई कमी को जान लेता है। फ्रिज से जितना सामान निकाल लिया उसके बाद फ्रिज में जो स्पेस हो गया वो उसके हिसाब से ये बता देगा सेंस करके। देखिए हर जगह सेंसर लगे होते हैं, Internet of Things का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है सेंसर, जो चीज़ों को सेंस करके आपको इन्फॉर्मेशन देता है। ठीक है, किराना सामानों की पूर्ति के लिए भैया कितना ख-, खरीदना है उसका एक आदेश भी दे देता है। जब आप घर से बाहर कदम रखते हैं, दरवाजे पर ताला लगाते हैं, तो सारी बत्तियां, पंखे, गीजर, एसी मशीन खुद बंद हो जाते हैं। ऑफिस के रास्ते में आपकी कार आने वाले यातायात की भीड़ की चेतावनी भी दे देती है, ऑल्टरनेट रास्ते का सुझाव भी बता देती है। यदि किसी मीटिंग के लिए आपको देर हो रही है तो उसके अनुसार आपके ऑफिस में वो मैसेज भी भेज देती है, I will be late, there is a traffic, right. और जब ये सारी चीज़ें होती हों तो संचार प्रौद्योगिकी के संदर्भ में, कम्युनिकेशन एंड टेक्नोलॉजी के संदर्भ में ये सारा परिदृश्य कौन से टर्म के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त होता है? अगर आपने ये समझा होता पहले ही तो क्या border gateway protocol, internet protocol, virtual private network, internet of things में से आंसर निकालना आसान नहीं था? बिल्कुल आसान था। वैसे भी जो प्रोटोकॉल्स होते हैं वो नियम होते हैं, मैं नियमों के माध्यम से ये थोड़ी हो जाएगा। नियम तो किसी चीज़ को काम क-, आए उस चीज़ के लिए तैयार करते हैं, तो प्रोटोकॉल वाले दो ऑप्शन तो वैसे ही निकल जाते हैं। वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क में वर्चुअल वर्ड मैंने आपको कल ही पढ़ाया, मतलब कोई चीज़ फिजिकली एग्जिस्ट ही नहीं करती, आप किसी भौतिक चीज़ पर कोई वर्चुअल चीज़ बना रहे हो, ये भी एक तरीके से एलिमिनेट हो जाता है। तो Internet of Things वैसे भी आपका आंसर निकल जाता है, है ना। तो इस तरीके से ना बिना डरे क्वेश्चंस को पढ़िए, उनमें थोड़ी कॉमन सेंस लगाइए, आंसर आते हैं, है ना। तो चलिए यहाँ पे इसका आंसर क्या हो गया, Internet of Things, राइट।
अब चलते हैं हम अपने थर्ड टॉपिक की तरफ, मेघदातु परियोजना। देखिए, do not give green nod for a Mekedatu project, ये करके एक आर्टिकल आया था, तो इसके बारे में हम देख लेते हैं। ठीक है, इस परियोजना की कुल लागत है 9000 करोड़ रुपए और इस परियोजना का उद्देश्य क्या है, जो बेंगलुरु शहर है उसको पीने का पानी, ठीक है, उपलब्ध कराया जाए, ये जो है कर्नाटक सरकार कह रही है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि कर्नाटक सरकार क्या कह रही है, क्यों कह रही है और तमिलनाडु किस लिए जो है गुस्सा है। तो सबसे पहली बात तो देखिए, बेंगलुरु सिटी को वो कह रहे हैं पीने का पानी हम उपलब्ध कराएंगे, इसलिए हम मेघदातु डैम का निर्माण कर रहे हैं जिससे पानी की स्टोरेज करेंगे, फिर वो स्टोरेज हम बेंगलुरु सिटी को जो है उपलब्ध करा देंगे। इसके अलावा हम 400 मेगावाट की बिजली भी उत्पन्न करेंगे। 2017 में सबसे पहले कर्नाटक सरकार ने इस प्रोजेक्ट को जो है हामी दी थी। तमिलनाडु द्वारा तब से ही इसका लगातार विरोध किया जा रहा है कि भैया ये भी जो आप कर रहे हो ना, बहुत गलत कर रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। क्यों हो रहा है भैया तमिलनाडु के द्वारा विरोध? क्योंकि देखिए कर्नाटक को इस मामले में जो नीचा तटवर्ती राज्य है, इस मामले में तमिलनाडु है, उसकी सहमति के बिना अंतरराज्यीय नदी पर कोई जलाशय बनाने का अधिकार नहीं है। ठीक है भाई, जब भी इंटर स्टेट रिवर होते हैं तो उन पे दो स्टेट के बीच में डिस्प्यूट हमेशा देखने को मिलता ही है। और तमिलनाडु कर्नाटक के मामले तो मामले में तो कावेरी विवाद बहुत पुराना है, बहुत सालों से चला आ रहा है। तो कावेरी विवाद को लेकर time to time supreme court ने भी जजमेंट दी है और एक कावेरी जल विवाद न्यायाधिकरण, कावेरी वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल का भी गठन किया गया था। इन्होंने बहुत सारे निर्णय दिए थे। उन्हीं निर्णयों के फलस्वरूप एक बात ये निकलती है, भाई देखिए ऊपर से पानी आ रहा है, नीचे जा रहा है, अगर ऊपर वाला सारा पानी होल्ड कर ले तो नीचे वाला तो सूखे से मर जाएगा। इसीलिए ऊपर वाला अगर कोई नई परियोजना का निर्माण कर रहा है उसे नीचे वाले से परमिशन लेनी पड़ेगी। लेकिन इस केस में तमिलनाडु ने परमिशन नहीं दी है, बट कर्नाटक अपनी परियोजना पर अड़ा हुआ है। पहला पॉइंट तो यह है कि तमिलनाडु विरोध कर रहा है। दूसरा क्या है, जो कावेरी जल विवाद न्यायाधिकरण है उसने जो अंतिम निर्णय दिया था, उन्होंने बहुत सारे निर्णय दिए थे उसके विरुद्ध है। उस निर्णय के बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा था कि कोई भी राज्य विशेष स्वामित्व का दावा नहीं कर सकता है नदी पर, खासकर तब जो अंतरराज्यीय नदियां होती है उनके जल पर कोई एक स्पेशल राइट्स नहीं रखेगा और किसी दूसरे को इन जलों से वंचित करने का अधिकार भी नहीं रखता है। वहीं तमिलनाडु का कहना यह है अगर आप डैम बनाकर पानी स्टोर करेंगे तो हमारे यहाँ पानी की कमी हो जाएगी। और सुप्रीम कोर्ट ने और कावेरी जल विवाद न्यायाधिकरण ने कहा है कि आप ऐसा नहीं कर सकते, तो ये उन फैसलों के खिलाफ है, इसीलिए भी हम विरोध करते हैं। तो ये तो आपको पता चल गया होगा जब लगातार न्यूज़पेपर में लिख के आता होगा कि भैया कर्नाटक सुन नहीं रहा और तमिलनाडु रोए जा रहा है, तो तमिलनाडु आखिर क्यों रोए जा रहा है। ठीक है, अब देखिए कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच जो जल का बंटवारा हुआ था, बेसिकली वो किस तरीके से हुआ था। देखिए कर्नाटक को कावेरी का पानी तीन सोर्सेस से छोड़ना चाहिए कर्नाटक के तमिलनाडु के लिए। कौन कौन से तीन सोर्स है याद करनी है। पहला तो ये है जो काम्बनी नदी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, कामनी नदी के निचले क्षेत्र में जो बहने वाला पानी है, कृष्णराज सागर जलाशय के जल ग्रहण वाला जो क्षेत्र है, सिमसा, अर्कावती और स्वर्णावती, ये जो नदियां हैं और इनकी जो उपघाटियां हैं, इनकी जो छोटी नदियां हैं, इनका पानी आपको छोड़ना पड़ेगा, इस पानी को आप रोक नहीं सकते, ठीक है। दूसरा जो काम्बनी बांध है, इसका भी पानी आपको छोड़ना पड़ेगा और कृष्णराज सागर बांध का भी पानी आपको छोड़ना जो है पड़ेगा। ये तीन सोर्सेज हैं जिससे आपको पानी देना चाहिए। लेकिन जब दूसरा और तीसरा सोर्स की बात करें तो ये है कर्नाटक के नियंत्रण में और इनके उपयोग में पर्याप्त पानी जमा करने के बाद ही तमिलनाडु को पानी जो है छोड़ा जाता है। यानी कि ये जो दो सोर्स हैं, दूसरा और तीसरा, ये है कर्नाटक के नियंत्रण में। कर्नाटक अपने मतलब का, अपने यूज का पानी ले लेता है और बाद में फिर तमिलनाडु के लिए छोड़ देता है। पहले वाले सोर्स के साथ प्रॉब्लम ये है कि ये बेसिकली किसी के नियंत्रण में नहीं था, राइट। लेकिन अब क्योंकि सोर्स पर वो एक बांध बनाने की बात कर रहे हैं तो तमिलनाडु अब विरोध व्यक्त कर रहा है कि पहली सोर्स तो फ्री थी, इस पर अब आप फिर से नियंत्रण हासिल करने की जो कोशिश कर रहे हैं, ऐसे ये नहीं चलेगा। ठीक बात है, तो आगे देख लेते हैं ट्रिब्यूनल और सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है पिछले वर्षों के दौरान। तो भैया ट्रिब्यूनल जो है कावेरी वाला वो 1990 में स्थापित हुआ था। 2007 में उन्होंने अपना एक फाइनल डिसीजन दिया था जिसमें उन्होंने ये कहा था तमिलनाडु को मिलेगा 419 टीएमसीएफटी वाटर, ठीक है, कर्नाटक को 270, केरल को 30, पुदुचेरी को 7 मिलेगा। तो अगर कभी ये पूछ लिया जाए कि कावेरी जल विवाद न्यायाधिकरण के अंदर कितने स्टेट शामिल हैं, तो इसको ध्यान रखिएगा टोटल 4 हैं। हमें जनरली वो तमिलनाडु और कर्नाटक ही याद रहते हैं, ठीक है। ट्रिब्यूनल ने ये आदेश दिया था अगर बारिश की कमी होगी तो भैया पानी की कमी वाले टाइम पर हर किसी का हिस्सा घटेगा, उसको घटा हुआ हिस्सा ही स्वीकार करना पड़ेगा। तब आप लड़ नहीं सकते, हमें तो इतना पानी का आता, हमें तो पूरा चाहिए, नहीं, ठीक है। लेकिन फिर सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया 2018 वाला और तमिलनाडु का जो पहला हिस्सा था उससे कर्नाटक को 14.75 टीएमसी का बंटवारा कर दिया। उन्होंने थोड़ा सा हिस्सा इनसे लेकर उनको दे दिया सुप्रीम कोर्ट ने। तो जिसके बाद जो नया आवंटन हो गया, तमिलनाडु के लिए 404 लगभग हो गया, कर्नाटक के लिए दो सौ चौरासी लगभग हो गया, केरल और पुदुचेरी का हिस्सा समान रहा, ठीक है। तो इस तरीके से पानी का जो है बंटवारा किया था सुप्रीम कोर्ट ने, न्यायाधिकरण ने भी फैसला दिया था। लेकिन कर्नाटक डैम बना रहा है, तमिलनाडु विरोध कर रहा है, फाइनल कुछ रिपोर्ट निकल कर आ नहीं रही है, जल शक्ति मंत्रालय के पास फाइल पड़ी हुई है। तो ये सारा मामला जब फाइनल हो जाएगा हम फिर से पढ़ेंगे।
इस पूरे आर्टिकल में मैंने आपको कॉन्स्टिट्यूशन में जो बताया हुआ है वो नहीं पढ़ाया है, वो आपने खुद पढ़ना है। आर्टिकल नंबर कौन सा, 262 या 263, जल्दी बताइए। इंटरस्टेट रिवर्स के लिए कौन सा आर्टिकल है हमारे यहाँ जिसके द्वारा फिर ये, अ, नदी विवाद न्यायाधिकरण भी स्थापित किए जाते हैं, ट्राइब्यूनल्स? कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। दो ऑप्शन है, दोनों में से कौन सा ठीक है आपने बताना। आइए अब हम इस पर एक प्रश्न देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट ये है, मेघदातु कावेरी और अर्कावती के संगम पर स्थित एक गहरी खाई है, ठीक है। ये कह रहा है अर्कवती, हिमवती, लक्ष्मण तीर्थ, सिमसा, कामनी, भवानी, हरंगी, ये सब कावेरी नदी की सहायक नदियां हैं, ट्राइब्यूटरीज है। और कावेरी नदी को तमिल भाषा में पोन्नी के नाम से भी जाना जाता है। मैंने देखिए कावेरी के बारे में क्योंकि आपको, अ, अपने टॉपिक में नहीं पढ़ाया था तो मैंने उसके बारे में क्वेश्चन बना दिया, क्योंकि नदी के बारे में विवाद है तो नदी के बारे में भी पता होना चाहिए। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट हमारे क्या है, राइट है, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा डी। इन तीनों को आपने याद कर लेना है, ठीक बात है, ज़रूर से रिवाइज जब करते रहते हैं ना, धीरे धीरे याद हो भी जाता है। अब हम करते हैं अपना फोर्थ टॉपिक, ज़्यादा बड़ा नहीं है, यूरोपीय संघ की सामान्य सुरक्षा और रक्षा नीति। ये एक आर्टिकल आया था, how Turkey made peace with Sweden and Finland joining NATO, इसी में इसके बारे में बात की गई थी। देखिए यूरोपीय संघ का ये अंतर्राष्ट्रीय संकट प्रबंधन उपकरण है, यानी कि इंटरनेशनली अगर कोई झगड़े होंगे तो हम उनके प्रति किस तरह की नीतियाँ, किस तरह की पॉलिसीज रखेंगे, इस तरह का एक जो टूल है वो उन्होंने इस नाम से बना रखा है। इसके अंदर उन्होंने कुछ स्टेप्स लिख दिए, भाई जब कोई झगड़ा होगा हम ये ये फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए नागरिक और सैन्य दोनों संसाधनों का उपयोग हो सकता है। भाई जब झगड़ा हो तो आप सिविल तरीका भी अपना सकते हैं, आप जो है मिलिट्री तरीका भी अपना सकते हैं। जो सी एस डी पी है वो यूरोपीय संघ को अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा को मजबूत करना, कमजोर राज्यों को मजबूत करना, जो सरकारें हैं उनको सपोर्ट करना, दुनिया भर में संघर्षों को रोकना, मानवीय प्रयासों में सहायता करना और कर्मचारियों के जो शांति अभियान में उनमें सहायता करने की अनुमति देता है अगर कहीं झगड़े हैं तो। ये सारी चीज़ें जो है यूरोपियन यूनियन के द्वारा की जा सकती है, क्योंकि उनका उपकरण एक ऐसा है जिसमें इसके बारे में बताया गया है। तो देखिए सी एस टी पी के तहत ईयू पहले तीन महाद्वीपों पर 30 मिशन में ऑलरेडी भाग ले चुका है। जैसे कुछ एग्जाम्पल है कोसोवो में, सोमालिया, माली, नाइजर, फिलिस्तीन, अफगानिस्तान में भी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। लिस्बन की एक 2009 में संधि हुई, उस संधि ने सी एस टी पी की भूमिका और इसके काम में जो विस्तार कर दिया। बेसिकली तीन नए कर्तव्य लिस्बन की संधि के द्वारा इसमें जोड़ दिए गए। पहला ये था, यूरोपीय संघ अब निःशस्त्रीकरण कार्यों में भाग ले सकता है, फिर देशों को संघर्षों के बाद स्थिरता प्रदान करने में भी मदद कर सकता है। संघर्ष खत्म हो गया, किसी राज्य में, किसी देश में स्टेबिलिटी लेकर आनी है तो भी यूरोपीय संघ काम कर सकता है।
किसी क्षेत्र या संघर्ष में पूरी तरह से शामिल हुए बिना सैन्य सहायता और सलाह प्रदान कर सकता है। जैसे यूक्रेन वाले केस में नाटो की जो कंट्रीज है डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं है, बट वो उनको एडवाइस भी कर रहे हैं, उनको पैसा भी दे रहे हैं, उनको वेपन्स भी दे रहे हैं। तो ऐसा यूरोपीय संघ भी भैया कर सकता है। थोड़ा सा एक बार ध्यान रख लीजिएगा, दो तीन बार पढ़ लीजिएगा, याद हो जाएगा। अब दो तरह के प्रयास कर सकते हैं, नागरिक और सैन्य। नागरिक प्रयासों में स्थानीय पुलिस की सहायता कर सकते हैं, उनको सलाह वगैरह दे सकते हैं, कानून के शासन को मजबूत करने के लिए, अदालत जेल व्यवस्था को ठीक करने के लिए स्थानीय अधिकारियों के साथ काम कर सकते हैं, अपना नागरिक सुरक्षा दल भी भेज सकते हैं, सिविल सिक्योरिटी फोर्स भी भेज सकते हैं। अगर इससे बात ना बने तो कुछ मिलिट्री भी कर सकते हैं, जैसे सशस्त्र बलों को भेज सकते हैं। अब लिस्बन की संधि ने देखिए चार शाखा वाली यूरो फोर्स का निर्माण किया था। देखिए यूरोपियन यूनियन के पास अपनी तो कोई सेना नहीं है, जो यूरोपियन यूनियन की मेंबर कंट्रीज हैं उन्हीं लोगों से मिला जुलाकर उन्होंने चार शाखा यूरो फोर्स का निर्माण किया है, जिसमें 1500 सैनिकों के एक दर्जन से अधिक युद्ध समूह संगठित है, यानी कि कम से कम 12 से ज़्यादा उनके पास ग्रुप्स हैं, हर ग्रुप के अंदर 1500 सैनिक हैं। ठीक है, यूरोपीय संघ के जब भी कोई सैन्य प्रयास होंगे, जब भी वो मिलिट्री से रिलेटेड कुछ करेंगे, तो उनको यूरोपीय रक्षा एजेंसी द्वारा सहायता प्रदान की जाती है। ये भी एक फैक्ट है, इसको भी ध्यान रख लीजिएगा। ठीक है, तो बेसिकली मान लीजिए अफगानिस्तान में कोई झगड़ा चल रहा है तो उनको सिविल हेल्प भी कर सकते हैं, मिलिट्री हेल्प भी कर सकते हैं, और वो जो है इसके द्वारा, जो ये हम पढ़ रहे हैं स्टूल के द्वारा कर सकते हैं। ठीक है, अब आइए इस सामान्य सुरक्षा और रक्षा नीति के संदर्भ में दो कथन देखते हैं, कौन सा ठीक है। ये नाटो के समान सदस्य राज्यों के मध्य सामूहिक आत्मरक्षा के सिद्धांत पर कार्य करता है। This is a very very right statement, और ये इसलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमने सिर्फ नाटो के बारे में पढ़ा है कि एक पर हमला सब पर हमला माना जाएगा, लेकिन जो ये यूरोपीय संघ वाला हमारा सी डी एस पी है, सी एस डी पी है, ये भी दरअसल सामूहिक आत्मरक्षा के सिद्धांत पर काम करता है। तो कई बार जब नाटो बहुत न्यूज़ में हो तो upsc उसको नहीं पूछेंगे, वो इसको पूछ सकते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब ये क्या है, ठीक है, यह अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को मजबूत करने के लिए संयुक्त राष्ट्र के चार्टर के अनुसार सैन्य या नागरिक मिशनों की तैनाती कर सकते हैं। तो बिल्कुल ठीक बात है, अगर आप दूसरे कंट्रीज में घुसकर कुछ करना चाह रहे हैं, भले ही वो अच्छा हो, तो कहीं ना कहीं आपको संयुक्त राष्ट्र का चार्टर जो है उसका पालन करना चाहिए। अगर आप एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, डेमोक्रेटिक संस्था है, तो यूरोपियन यूनियन तो वैसे भी यूनाइटेड नेशन के प्रति डेडिकेटेड है, तो ये वाला स्टेटमेंट भी बिल्कुल ठीक है, दोनों को याद रखिएगा। तो यहाँ पर पूछा है कौन सा सही है, तो सी हमारा सही हो जाएगा, वन और टू, राइट। अब हम चलते हैं अपने लास्ट के टॉपिक की तरफ, जो कि और भी छोटा टॉपिक है। देखिए हॉरन इंडिया फ्यूचर की एक रिपोर्ट आई है यूनिकॉर्न इंडेक्स 2022 करके, India to have 122 unicorns in two four years, ये उन्होंने बोला है। तो जो ए एस के Wealth, private wealth Hurun India future unicorn index 2022 है। इसके अनुसार अगले दो से चार वर्षों में भारत में 122 नए यूनिकॉर्न होंगे और भविष्य में जो यूनिकॉर्न्स की कीमत है, जो भविष्य में होने वाले यूनिकॉर्न्स है, उनकी वर्तमान कीमत 49 बिलियन डॉलर है, जिसमें पिछले साल की तुलना में छत्तीस फीसदी का इजाफा हुआ है। ठीक है, तो ये तो हमने एक नॉलेज ले ली। यहाँ पर देखिए ध्यान से, हुरुन रिसर्च ने भारत के 25 शहरों में 122 भविष्य के यूनिकॉर्न्स की पहचान की है। अब हम ये देख रहे हैं बार बार यूनिकॉर्न्स के बारे में बात हो रही है। यूनिकॉर्न्स होते क्या है पहले ये पता हो। वो स्टार्टअप, पहली बात तो कोई भी कंपनी स्टार्टअप हो, पुरानी स्टैब्लिश नहीं, कोई भी स्टार्टअप उसको तब यूनिकॉर्न कहा जाता है जिनका बाजार पूंजीकरण मार्केट कैपिटलाइजेशन एक अरब डॉलर को पार कर जाता है। यानी कि अगर कोई स्टार्टअप शुरू हुआ है और उसका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो एक अरब डॉलर को पार कर गया है, वो एक बड़ी कंपनी बन गई है, तो उसको यूनिकॉर्न कहा जाता है। किसी भी देश की अर्थव्यवस्था के लिए बहुत महत्वपूर्ण माने जाते हैं। माना जाता है कि उस देश का स्टार्टअप इकोसिस्टम वहाँ की इंडस्ट्रीज़ के लिए, वहाँ की मैन्युफैक्चरिंग के लिए बहुत बेहतर है, तभी तो भैया स्टार्टअप वहाँ पर पनप रहे हैं और इतने बड़े बड़े बन रहे हैं, है ना। माना जाता है कि वहाँ की गवर्नमेंट इस तरह के प्रयासों को लेकर गंभीर है। अगर भारत की बात की जाए तो अभी 100 प्लस यूनिकॉर्न है। अगर रिपोर्ट पे यकीन किया जाए तो 122 हमारे पास और होने वाले हैं। तो यूनिकॉर्न क्या होते हैं जब ये समझ में आ गया तो देखते हैं कि देखिए सबसे ज़्यादा है बेंगलुरु में। बेंगलुरु में 46 यूनिकॉर्न है, इसीलिए इसको capital of unicorns for India भी कहते हैं। अगर बात करें दिल्ली एनसीआर की तो 25 है, मुंबई में देखिए 16 है। ठीक है, इसके बाद देखिए बेंगलुरु फर्स्ट पर, दिल्ली सेकंड पर, मुंबई थर्ड पर आ जाता है। अमेरिका और चीन के बाद भारत स्टार्टअप्स के लिए तीसरा सबसे बड़ा इकोसिस्टम के रूप में उभरा है और 2021 में रिकॉर्ड 44 स्टार्टअप्स ने यूनिकॉर्न का दर्जा हासिल किया है। 44 कंट्रीज एक अरब डॉलर से ऊपर पहुंच गई, कितनी अच्छी बात है। हुरुन रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा जारी यूनिकॉर्न इंडेक्स जो है इसमें कहा गया है मुंबई, चेन्नई, पुणे से क्रमशः हमें 16, 5 और 3 और बाकी राज्यों से हमें 20 जो है यूनिकॉर्न्स मिलेंगे, ऐसी संभावना है। देश का जो स्टार्टअप इकोसिस्टम है वो बहुत अभूतपूर्व तरीके से विस्तार कर रहा है। केवल एक वर्ष में यूनिकॉर्न्स की संख्या में 65% का इजाफा हुआ है। तो मतलब इंडिया में कम से कम हम मान सकते हैं ये वाला जो एक क्षेत्र है ये बहुत अच्छा काम कर रहा है। ठीक बात है, तो हमें पता चल गया रिपोर्ट ने क्या कहा है, कौन से सिटीज़ हमारे फर्स्ट सेकंड थर्ड पे आ रहे हैं, किसने रिपोर्ट पब्लिश की है, यूनिकॉर्न क्या होते हैं। आइए अब एक क्वेश्चन यूनिकॉर्न्स के संदर्भ में ही जो है बेसिकली देख लेते हैं। यह उन स्टार्टअप्स को संबंधित कर, संदर्भित करता है जिनका बाजार पूंजीकरण एक, जिनका बाजार एक लाख अरब डॉलर से अधिक होता है। और देखिए एक लाख अरब डॉलर मतलब बहुत ह्यूज है, बहुत ज़्यादा ह्यूज है। सोच के देखिए कोई कंपनी एक लाख अरब डॉलर, कोई स्टार्टअप क्या इतना पहुंच सकता है? थोड़ा गैस करेंगे उससे भी गलत हो जाता है। बेसिकली वो एक अरब डॉलर है, ना कि एक लाख अरब डॉलर। ठीक है, भारत में यूनिकॉर्न की संख्या के मामले में बेंगलुरु, दिल्ली एनसीआर और मुंबई क्रमशः प्रथम तीन स्थान पर हैं। ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, हमने अभी पढ़ा है ना। पूछ रहा है कौन सा सही है, तो केवल दो ठीक है, पहला गलत है, बी हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए हमारा आज का वीडियो समाप्त होता है। मुझे उम्मीद है कि चीज़ें आपको समझ आ रही होंगी और प्लीज़ लगातार देखिए तभी फ़ायदा मिलेगा। ये मत सोच के चलिए कि एक साथ इकट्ठा बाद में देख लेंगे, वो कभी नहीं हो पाता है। बाकी पीडीएफ के लिए मैंने आपको बता दिया, बहुत जल्दी एक खुशखबरी आपके लिए हम लेकर आने वाले हैं। मेरी टीम इस पर काम कर रही है। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार, जय हिंद।